आज हम देखेंगे, तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित निम्नलिखित कोणों के उधाहरण। राहुल ने नीचे दिये चित्र को देखकर यह ग्यात किया कि कोण एक और कोण दो तिर्यक छिदी रेखा जे के एक ही तरफ बने अंतह कोणो यानि इंटीरियर अंगल्स का युग्म है ग्यात कीजिए कि राहुल की समझ सही है या गलत पिछले वीडियो में हमने सीखा कि वह रेखा जो एक ही तलमे स्थित दो ये दो से अधिक रेखाओं को बिन बिंदुओं पर प्रतिचेत करती है एक तिर्यक छिदी रेखा यानि ट्रांसवर्सल कहलाती है यहां हम देखते हैं कि रेखा J, रेखा K और रेखा L को दो भिन बिंदुओं पर प्रतिचेत करती है इसलिए वह एक तिर्यक छिदी रेखा है प्रतिचेत करते हुए यह रेखा कुल आठ कोंड बनाती है इन कोंडों में हमें देखना है कि कोंड एक और कोंड दो तिर्यक छिदी रेखा J के एक ही तरफ बने अंतह कोंडों का युग्म है अथ्वा नहीं जैसा कि आप जानते हैं वे दो कोण जो तीरियक छिदी रेखा द्वारा प्रतिचेत की जाने वाली दो रेखाओं के मध्य है एवं तीरियक छिदी रेखा के एक ही तरफ है वे तीरियक छिदी रेखा के एक ही तरफ बने अंतह कोणों का युक्म कहलाते हैं हम कोण 1 और कोण 2 के संदर्भ में देखते हैं कि कोण 2 रेखा L और रेखा K के मध्धे भी है और 3-6 रेखा J के एक तरफ भी है लेकिन कोण 1 की बात करें तो यह 3-6 रेखा के उस तरफ ही है जिस तरफ कोण 2 है लेकिन यह रेखा K और रेखा L के मध्धे नहीं है इसलिए हम इ तिरियक छेदी रेखा J के एक ही तरफ बने अंतहों कोणों का युग्म नहीं कह सकते। इसली राहुल की समझ गलत है। अगला उदाहरण, दी गई आकरिती में रेखा L, रेखा N और रेखा M की तिरियक छेदी रेखा है। ग्याद कीजिए इस आकरिती में तिरियक छेदी रेखा L द्वारा बनाये गए अंतहों कोण यानि इंटिरियर आंगल्स कौन से है। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि तिरियक छेदी रेखा द्वारा दो रेखाओं पर निर्मित वे सभी कोण जो दो रेखाओं के मध्य हो अंतह कोण कहलाते हैं। इस आधार पर क्या आप बता सकते हैं या अंतह कोण कौन से हैं। सुचिए सुचिए। चलिए हम बताते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां रेखा M और रेखा N के मध्य में तिरियक छेदी रेखा L त्वारा बनाए गए कोण हैं, कोण 3, कोण 4, कोण 5 और कोण 8। इसलिए दिये गए चिद्र में ये सभी कोण अंतह कोण हैं। अगला उदाहरण, दी गई आकरिती में रेखा L, रेखा N और रेखा M की तिरियक छेदी रेखा है। ज्याद केजिए इस आकरिती में तिरियक छेदी रेखा L त्वारा बनाए गए बाह ये कोण यानि exterior angles कौण से हैं। जैसा कि आप जानते हैं, तिरियक छेदी रेखा द्वारा दो रेखाओं पर निर्मित वे सभी कोण जो दो रेखाओं के बाहर हो बाह ये कोण कहलाते हैं। इस आधार पर क्या आप बता सकते हैं, यहां बाहर ये कोण कौण से हैं, सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां रेखा M और रेखा N के बाहर तिरियक छेदी रेखा L द्वारा बनाये गए कोण हैं, कोण 1, कोण 2, कोण 6 और कोण 7, इसलिए दिये चित्र में ये सभी कोण, बाहर ही कोण हैं। आज हमने देखें, तिरियक छेदी रेखा द्वारा निर्मित निम्नलिखित कोणों के उधाहरण।